हमारे बीच में उपस्थित भारत सरकार की सम्मानीय मंत्री Pratima Bhoumik ji, madam Jagi Panda ji, ladies and gentleman, मैंने कभी Odisha में कोई पब्लिक फंक्शन आज तक मैंने नहीं किया हूँ, तो मैं OTV को धन्यवाद देता हूँ कि ये पावन भूमि ने भूमि में मुझको बुलाया और दो शब्द बोलने का मौका दिया। और जब जय पांडा जी ने मुझको बोला कि आपको आना है, साथ में संबित पात्रा जी भी है, दोनों हमारे उत्तर पूर्व का मालिक भी है, हमारा पार्टी का ओर से। एक हमारा असम के प्रभारी है और एक हमारा उत्तर पूर्व की पूरी की पूरी कोऑर्डिनेटर है। तो ये मेरे लिए सौभाग्य है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि असम और Odisha का एक बहुत गहरा संबंध होते हैं। आप लोगों की मालूम है कि नहीं है, मैं नहीं जानता हूँ। असम में 15 से 20 लाख उड़िया लोग रहते हैं। Odisha से जो गए थे चाय बागान में काम करने के लिए, 15 टू 20 लैक्स उड़िया लोग असम में रहते हैं। वो उड़िया भाषा बोलते हैं और उड़िया संस्कृति को उन्होंने असम में अभी भी जीवित करके रखा है। उनको मालूम भी नहीं है Odisha में उनका गांव कहाँ है। कभी-कभी आते हैं अपना गांव ढूंढने के लिए, लेकिन उसको गांव नहीं ढूंढा जाते हैं। इसलिए ब्रिटिश ने वो लोगों को जब लेके गया था, they cut the roots from them, उनको मालूम नहीं होते हैं। लेकिन आज वो, आजकल वो लोग बहुत आगे बढ़ा है। और कभी-कभी मुझको मिलते हैं कि दादा, आ, Odisha से Odisha गया था गांव ढूंढने के लिए, लेकिन गांव नहीं मिला। सो, ऐसा ही उनका जीवन है। राष्ट्रपति महोदया इसीलिए असम में जब भी असम जाते हैं, मैं राष्ट्रपति महोदया को हमेशा बोलता हूँ कि आप Odisha का बाद आप असम का ही बेटी है, और वो भी और खुशी से इसको स्वीकार भी करते हैं। आज OTV का फोरसाइट, जो कॉन्क्लेव फोरसाइट 2024 टॉपिक है last mile developing the rest of India. तो मैंने टॉपिक में तो दो साल बोल, बोल लेता हूँ, बट I think प्रतिमा दी ने बहुत सारे आ, विषय को कवर किया है कि कब अभी भारत में एक अंत्योदय का, गरीबों का उत्थान के लिए कैसे निरंतर काम हो रहा है, उसका बारे में उन्होंने एक प्रकाश डालने का कोशिश किया। मैं थोड़ा सा आप लोग को आ, इंडिया का नॉर्थ ईस्ट का तरफ लेके जाता हूँ। मेरा उम्र अभी 54 years. I, I think on 1st February I will be 55.
मेरा जब जन्म हुआ, सात से सात छः साल तक तो हम लोग नहीं जानता हूँ क्या है क्या नहीं है, but my first childhood memory started with Assam agitation. Assam में एजिटेशन हुआ और हमारा जो एनकाउंटर है, हमारा जो एक सोशल हर बच्चा का एनकाउंटर होते हैं, हमारा जो जीवन को आगे बढ़ा, हमें दो चार शब्द ही असम में सीखा कि कैसे बंद करना है, कैसे पिकेटिंग करना है, कैसे धरना देना है, कैसे सीआरपी का साथ थोड़ा सा झगड़ाना है, फिर भागना है, फिर, फिर आगे जाके फिर उनको टेकन करना है। तो हमारा जीवन ऐसा ही शुरू हुआ। दो साल तो हम स्कूल में भी नहीं गया कि स्कूल भी बंद थे। तो ऐसे ही हमारा पीढ़ी का जीवन शुरू हुआ। धीरे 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 एक डेमोक्रेटिक एजिटेशन था, धीरे धीरे वो वायलेंट बन गया। जो असम का लोग कभी एक लोग दूसरे को थप्पड़ भी मारने नहीं जानते थे, उनका हाथ में सडनली ए के फोर्टी सेवन आ गया। सडनली हम लोग का जो वोकेबुलरी है, डिस्कोर्स है, उसमें ए के फोर्टी सेवन, नाइन एम एम, सारे जो वेपन्स है, चाइनीज मेड वेपन है, सारे का नाम हमारे वोकेबुलरी में आ गया। And we lost 700 security personnel, 11,000 लगभग हमारे अल्फा का नाम में जो स्वाधीन असम का सपना देखे थे, 11,000 लोगों का निधन हुआ पुलिस और आर्मी का मतभेद में। और उस दौरान कम से कम 40 टू 45,000 सिविलियन कैजुअलिटी हुआ, लोग मारे गए। फिर ये, ये जो डिस्कोर्स चलते रहा, असम का बीच में, असम में ट्राइबल मिलिटेंसी शुरू हुआ। हमारे पड़ोसी स्टेट नागालैंड, मणिपुर, पूरा उत्तर पूर्व में वही कहानी था। और जब हमारे, हम लोग आगे बढ़ा, हम लोग कभी सोचा भी नहीं था कि असम की तस्वीर बदलेगा कभी भी। This was beyond our imagination. हर दिन ग्रेनेड ब्लास्ट, कभी-कभी ऐसे भी ब्लास्ट होते थे, सोलह पंद्रह एक साथ ब्लास्ट हो जाते थे, एम्बुलेंस डॉक्टर का भी कमी हो जाते थे।
और ऐसे ही हमारा जीवन आगे बढ़ा। रोड रोड जैसा ही रहा, रेलवे स्टेशन रेलवे स्टेशन ही रहा, कभी हमारा एयरपोर्ट का विकास नहीं हुआ, रेलवे लिंकेज नहीं हुआ। ऐसा ही आई थिंक हम लोग का जीवन चलते रहा। If you look at Tripura, a state which was full with poverty, Nagaland, Manipur आप जाए तो what will be your fate, nobody knows. अगर आप अरुणाचल में जाए, one hand there is a pressure from China and Bharat सरकार का नोशन कि बॉर्डर एरिया को डेवलप नहीं करना चाहिए। तो ऐसे होते होते हम भारत के लास्ट माइल में रहते हैं और लास्ट माइल का जो एक वातावरण बने, प्रतिच्छवि बने, एक जो चित्र बने, वो यही था कि this is a abandoned area of Indian nation. और हम लोग ऐसे ही आगे बढ़ा। Then it comes suddenly 2014 सन आया। कभी हम सोचे भी नहीं थे कि there will be government in the Delhi who will start caring for North East. आज मैं कल एक सभा में मेरा यंग जनरे यंग स्टार्स को मैं एड्रेस कर रहा था। The present generation of Assam भूल गया क्या एजिटेशन था। हजारों नौजवान जिसका हाथ में आर्म्स था, they came into mainstream. Suddenly Assam में एम्स होने लगा। Suddenly Assam start registering growth at 17%. देखते देखते असम में नया रिफाइनरी बने। अभी सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री का बात चल रहा है कि असम में आगे जाके अगली महीना में, दो महीना में सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री का भी शुरुआत हो जाएगा। धीरे धीरे गुवाहाटी में, असम में स्टेडियम बनने लगे। एक लाख करोड़ रुपया का लागत से नेशनल हाईवे का इंफ्रा, इंफ्रास्ट्रक्चर बने। जो चाइना का बॉर्डर जाने में इंडियन आर्मी को एक रास्ता था, अभी तीन तीन रास्ता का शुरुआत हो गया। तवांग में रेलवे ट्रैक ले जाने का बाद हुआ। मणिपुर, त्रिपुरा, आज आप त्रिपुरा कभी जाते हैं Agartala, the Tripura airport is three times of Bhubaneswar airport. जब भुवनेश्वर एयरपोर्ट है उनसे त्रिपुरा एयरपोर्ट तीन गुना बड़ा है।
देखते देखते तस्वीर बदलते बदलते गया। लास्ट नाइन इयर्स नॉर्थ ईस्ट को कहां से कहां लेके गया। आज अगर कोई लोग नॉर्थ ईस्ट जाते हैं, if I narrate that story that this is the land where more than 70,000 people died only because, कोई सोचेगा भी नहीं, कोई बिलीव भी नहीं करेगा। अगली साल मेरे जीडीपी साढ़े छह लाख करोड़ रुपया तक पहुंच जाएगा, तो कोई सोच भी नहीं सकता है। 2014 सन में हमारा बजट बयालीस हजार करोड़ रुपया का है, अभी डेढ़ लाख करोड़ रुपया में पहुंच गया। A huge transformation has taken place in the Northeast. अभी जो लास्ट माइल बोल रहा था, अभी हम लोग बोल रहे हैं नहीं, अगर भारत को कभी साउथ ईस्ट एशिया से व्यापार करना है तो Assam and North East will be the first point, it will not be considered as a last point. शुरुआत उधर से ही होगा। अगर भारत को बांग्लादेश से ट्रेड करना है, भारत को आगे जाके बैंकॉक का बात, थाईलैंड का बात सोचना है, म्यांमार का बात सोचना है, भूटान की बात सोचना है, will be not the last state, will not be the last mile, will be in the first mile. Delhi थोड़ा दूर हो जाएगा, हमसे शुरू होगा। ये एक रिन्यूड कॉन्फिडेंस आया, ट्रांसफॉर्मेशन आया। 2014 का बाद जो नॉर्थ ईस्ट का स्टोरी है, the same story has happened in another last mile. आज आप जम्मू कश्मीर जाते हैं, उनका जो बदलते हुए तस्वीर है, आपको कभी पता ही नहीं चलेगा कि यहां में मिलिटेंसी थे। If you go today to the Uttarakhand, another last mile of the country, you can see the transformation. हम अगर टेरिटरीज का लास्ट माइल छोड़ देते हो, व्यक्ति का लास्ट माइल बोलने का शुरू करता हूं, तो आज भारत का जो रिवोल्यूशन है, इवोल्यूशन है, it has touched every poor people. कोई गरीब नहीं है जो गरीब को लगते हैं कि कोई एक सरकार है जो हमारा, हमारा बारे में नहीं सोचते।
अति पिछड़ा, अति गरीब लोग भारत में खत्म हो चुका है। एक new middle class daily emerge कर रहा है और आज हम confidently we can say that we are the fifth largest economy, we are going to become the third largest economy. और जो अमृत काल का सपना है, मैं विश्वास करता हूं कि वो सपना ऐसा है कि मेरा भारत अमेरिका और चाइना से भी बड़ा होगा, वही मेरा भारत का सपना है। इंडिया का नेशनलिज्म इमर्ज हुआ, लेकिन this nationalism is a nationalism based on Atmanirbhar Bharat. India को नया नेशनलिज्म मिला, किसी का खिलाफ में नहीं, किसी को देश से भगाने के लिए नहीं, हमारा देश आत्मनिर्भर बने। हमें कोई चीज इंपोर्ट करना नहीं है। Let India be a nation which should, whose economy will be based towards export. हमारा किसी का साथ ट्रेड डेफिसिट नहीं होगा। आपसे अगर मैं दो रुपया का सामान मंगा रहा हूं, मैं दो रुपया का सामान आपका पास भेजूंगा भी। एक नया सपना सडनली गरीब घर का लोगों का दिमाग में घुस गया है कि नौकरी के लिए अभी पैसा देना नहीं है। जब असम का चुनाव हुआ, चुनाव का समय हम लोगों ने संकल्प ले लिया कि पहला साल का सरकार में ही हम लोग एक लाख नौकरी दूंगा सरकार में। और हमने डिसाइड किया कि ये नौकरी, ऐसे नौकरी हमें देना है कि एक भी कोर्ट केस नहीं होगा और कोई गरीब बच्चा को एक रुपया का रिश्वत नहीं देना पड़ेगा। टेंथ में मैं जय पांडा जी को भी बुलाया, गृह मंत्री अमित शाह जी गुवाहाटी में, गुवाहाटी में आया, एक ही स्टेडियम में लोगों को बैठा के नब्बे हजार अपॉइंटमेंट लेटर बांट दिया, एक कोर्ट केस भी नहीं हुआ। Because this is a new India. हमें स्कोप ही नहीं है करने का, गलत काम करने का इजाजत ही नहीं है। ये एक नया भारत आज आगे बढ़ा है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय ने हमें अंत्योदय दिया था और ये अंत्योदय को आज क्रियान्वित करने के लिए एंड 100% क्रियान्वित करने के लिए मोदी जी ने जो मुहिम छोड़ दिया है, जो मुहिम उन्होंने चालू किया है, we can see the impact all over. मैं परसों दिन का मैं I think I am telling you a story of four to five days before, मैं दिल्ली में BJP का कार्यालय में था, तो दिल्ली पुलिस आगे पीछे रहते हैं, दो लेडीज पुलिस हमारा सिक्योरिटी पर्सनल को अप्रोच कर रहा था कि फोटो खींचना है सीएम साहब से। मैं बोला मैं असम का सीएम हूँ, दिल्ली में मेरा साथ पुलिस लोग क्यों फोटो खींचे? फिर भी एक ह्यूमन का प्राइड होता है, अरे मेरा साथ भी खींचना चाहते हैं, चलो बुला लो। तो मैंने बुलाया, मैं, मैं उनको पूछा फोटो खींचना है, वो आसामी में बोला हाँ दादा फोटो खींचना है। Means they are from Assam working in Delhi police. तो मैंने पूछा आप लोग दिल्ली पुलिस में कब से नौकरी करता है? बोले मैं सिक्स बैच को हूँ। मैं बोला सिक्स बैच मतलब आगे भी नौकरी मिला है? बोले हाँ, 2016 से हर साल सौ सौ असम का और नॉर्थ ईस्ट का बेटिया को दिल्ली पुलिस में लिया जाता है। अभी कांग्रेस बोलते हैं कि हम तो करना चाहता थे नॉर्थ ईस्ट के लिए, लेकिन आपको मना कौन किया था दिल्ली पुलिस में नॉर्थ ईस्ट का बेटियों को भर्ती करवाने के लिए? आपको तो किसी ने मना नहीं किया था। आप बोल रहे कि हम नॉर्थ ईस्ट से हमें भी प्यार है, तो आपको कुछ ने मना किया था 1962 में बोलने के लिए my go my heart goes for Assam, जब चाइना ने भारत को आक्रमण किया था? आपको किसने मना किया था 370 धारा हटा लेने के लिए कश्मीर से? हमने तो मना नहीं किया था। तो जो आपका सोच में थे, आप कभी क्रियान्वित करने के लिए कभी हिम्मत नहीं किया। आज प्रधानमंत्री मोदी जी ने कर रहा है तो आप उनको सपोर्ट करो, आप उनका साथ खड़ा हो। आज आपके बीच में आपका अंदर में शक्ति नहीं थे कि कभी अयोध्या में राम मंदिर बनाना है। अगर मोदी जी ने वो काम संभव कर दिया है तो कम से कम जाके साथ में तो खड़ा हो। यही जो लास्ट माइल का डेवलपमेंट है, हमारा भारत में जो न्यू एक नेशनलिज्म का जरूरत है, एक हमारा देश को लेके हमारा एक नया गौरव का जो एक फीलिंग्स होना चाहिए था, ये आज हमें दिखाई देते। आज हम बोल सकते हो कि देश का ये समस्या है, आज हम डेलिबरेट कर सकता हूं, हम बोल सकता हूं।
कभी-कभी हमको पूछते हैं कि आपको देश को हिंदू राष्ट्र बनाना है क्या? हमें हिंदू राष्ट्र बनाना नहीं है, लेकिन राम राज्य तो, तो बनाना ही है। बोले आप राम राज्य कैसे बनाते हो, ये तो देश का संविधान का खिलाफ में है। अरे भाई, महात्मा गांधी जी ने राम राज्य का बात बोल के गए थे। आपका, आप जिसका नाम में आज भी खाना खा रहा है वही व्यक्ति ने बोल रहे हैं। बोले आप देश में गो हत्या का खिलाफ क्यों बोलते हो? अरे देश का संविधान तो आप ही लोग बनाया था, देश का संविधान में तो वो बात आप ही लोग लिख के गया थे, हमने तो नहीं लिखा था, तब तो BJP नहीं थी। When the country adopted Constitution of India, तो किसने ये बातें लिखे थे? हम तो नहीं लिखे थे। The framers of the Constitution ने लिखा था कि देश में यूनिफॉर्म सिविल कोड लेना चाहिए। ये बात हमने तो नहीं लिखा था। ये बात किसने लिखा था? ये बात अंबेडकर जी ने कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा था कि every states, every nation of every government of India should strive to bring UCC. अगर आपने जो नहीं किया, अगर हम कर रहा हूं, कम से कम विरोध तो ना करो। ताली बजा सकते नहीं सकते अलग बात है, बट विरोध क्यों करते हो? आज अगर उत्तर पूर्व में मोदी जी ने अल्फा का साथ एकॉर्ड कर सकते हो, आप भी कर सकते थे, मना तो नहीं था। अगर आप असम में मोदी जी ने बोडो अलग अलग अलगाववादियों से एकॉर्ड कर सकते हैं, आप भी कर सकते थे। अगर त्रिपुरा में टीएनवी का साथ एकॉर्ड हो कर सकता थे, आप भी कर सकते थे। आज एनएससीएन आईएम का साथ बात करना है तो आप भी कर सकते थे, लेकिन आपने नहीं किया। अगर प्रधानमंत्री जी ने करते हो तो उसमें आपको दुख क्यों लगते हो? अल्टीमेटली तो ये देश का ही तो सेवा होता है। If India progress, we also progress. अगर उत्तर पूर्व शांत होते हैं, आपका आपत्ति क्या है? आपका तो कोई आपत्ति नहीं होना चाहिए। आप न्याय यात्रा करो, आप अन्याय यात्रा करो, कम से कम राम टेम्पल उद्घाटन का बात करो ना, तो आपको भी एक मजा आएगा, भाई ठीक है, you are not in conflict. तो मेरा यही मानना है कि आज देश में एक नया दौर शुरू हुआ है, जहां में आप भारत बोल के हमारा मन में गौरव होते हैं। हमारा गरीब को आज मौका मिला है देश का मेन स्ट्रीम का साथ जोड़ने का। आज देश का जो लास्ट माइल का प्रदेश है, दोस्त लास्ट माइल में जो प्रदेश था उनको आज महसूस हुआ है कि हम लास्ट माइल में नहीं हो, हमारा पोटेंशियल है फर्स्ट माइल में बैठने के लिए। ये नया भारत है, this is the new India. और ये न्यू इंडिया का स्पिरिट को हमें आगे बढ़वाना है, whether it is Odisha, Assam और बंगाल। हमेशा मैं बिलीव करता हूं सूरज पूर्व से उदय होता है और हमारे Orissa, Assam, Bengal and North East ही ये देश का तस्वीर बदला, बदल, बदलने में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन कर सकता है। मैं इसी आशा का साथ ओ टीवी को बहुत बहुत धन्यवाद देते हुए मैं मेरा वाणी को विराम देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय जगन्नाथ।